नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर अनुरंजन बिष्ट है और आज हम बात करेंगे Obsessive Compulsive Disorder यानी कि OCD की। आ, बहुत लोगों को OCD की शिकायत रहती है और कई बार उन्हें पता भी नहीं रहता है कि जो OCD है ये एक बीमारी है और इसका इलाज पॉसिबल है। तो कई लोग इलाज करते भी हैं लेकिन दवाइयों से कई बार फ़ायदा नहीं होता है और फ़ायदा भी होगा तो 20 परसेंट तीस परसेंट फ़ायदा होता है और उनकी लाइफ में फिर भी उसके सिम्टम्स का अफेक्ट आता रहता है। तो इसके सिम्टम्स क्या हैं, चलिए उनको देखते हैं। तो OCD में दो तरह के सिम्टम्स होते हैं, एक को कहते हैं obsessions जिसमें बार बार विचार आना, और दूसरा है compulsions. सो जब ऑब्सेशन ऐसे विचार आते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको ऐसा विचार आ रहा है कि आप हाथ गंदे हैं तो उसको ऑब्सेशन कहते हैं, और फिर आप कंपल्शन करते हैं, यानी कि अगर आपको लगता है कि आपके हाथ गंदे हैं तो आप बार बार उनको धोएंगे। अब तीन चार बार दिन में धोना तो ठीक है, लेकिन अगर आदमी बीस तीस बार दिन में धो रहा है और इतना धो रहा है कि उसकी स्किन जो है पूरी वो रेड हो गई है और पूरी उतर रही है, तो इसका मतलब ये OCD की प्रॉब्लम है। इसके अलावा बार बार चीज़ें चेक करना कि गैस बंद है कि नहीं है, दरवाज़ा बंद है कि नहीं है, चीज़ों को अरेंज करना, घर में बार बार पूरा घंटों तक सफाई करना, या काफ़ी कई बार घंटों तक जैसे पाठ पूजा भी करना, ऐसा लगता है कि अगर मैंने ऐसा पूजा नहीं की या मैंने ऐसा काम नहीं किया तो कुछ गलत हो जाएगा मेरे साथ या मेरे परिवार के साथ गलत हो जाएगा। आ, कई बार जो होता है OCD खाली विचार रहते हैं, कई बार ऐसे विचार आ सकते हैं जो आदमी को लगे कि ये मेरे को विचार नहीं आने चाहिए, जैसे कोई लड़ाई झगड़े का हो गया कि ऐसा विचार आया कि मैंने इसको मार दिया है, या कोई रिलीजियस भी कई विचार आ सकते हैं कि मैंने कुछ गलत कर दिया है और भगवान अब मेरे को कोई पनिश करेगा या कुछ गलत होगा मेरे साथ, तो उसमें आदमी की चिंता बनी रहती है। फिर वो बार बार चीज़ें करते हैं, इसको हम कहते हैं कंपल्सिव बिहेवियर, ताकि उनको anxiety जो उनके विचारों से आई है वो थोड़ी कम हो। लेकिन जितना भी करते रहें वो कम नहीं होती है। फिर लोग OCD में घंटों उनके विचार में या कंपल्सिव जो उनका वो बिहेवियर होता है उसमें घंटों बिता देते हैं और कुछ नहीं कर पाते हैं, चाहे जॉब हो, पढ़ाई हो, फैमिली का देखना हो, वो नहीं कर पाते हैं। अभी तक जो ट्रीटमेंट चलता था OCD का वो ज़्यादातर मेडिसिन रहता है और कई लोगों को मेडिसिन से फ़ायदा नहीं हो पाता है, और अगर फ़ायदा भी होता है तो 20 परसेंट तीस परसेंट ही इम्प्रूवमेंट होता है। तो अभी हम जो नए ट्रीटमेंट लेके आए हैं OCD के लिए, जिसमें हम Transcranial Magnetic Stimulation या TMS मैग्नेट यूज़ यूज़ करते हैं, जिसमें दिमाग में कुछ सर्किट होते हैं OCD में, वो उन सर्किट में नॉर्मली करंट नहीं चल रहा है तो उनको मैग्नेट के द्वारा हम ठीक करते हैं। इसके अलावा हम एक केटामीन ट्रीटमेंट भी करते हैं जिससे OCD विचारों में कमी आती है, और एक पॉलीवेगल ट्रीटमेंट भी होता है इसके लिए, जिसमें हम जो दिमाग की जो नसें होती हैं और दिमाग का जो सेंटर होता है जिससे anxiety कंट्रोल होती है, उसको रीसेट करने में हेल्प मिलती है। तो अगर आपको OCD है और आप परेशान हैं और जो ट्रीटमेंट आप ले रहे हैं अगर उससे फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो हम, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप हमारे क्लिनिक को फ़ोन करें और एक कंसल्टेशन करें हमारे साइकाइट्रिस्ट से और देखें कि जो हम ट्रीटमेंट ऑफ़र कर रहे हैं, नए ट्रीटमेंट जो हैं, उससे आप एडवांटेज ले सकते हैं और अपने सिम्टम्स को ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।